नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभिमन्यु और जैसे कि हम कोसोसिस की हमारी जो सीरीज चल रही है वहाँ पे हमने लास्ट वीडियो में डिवाइस के बारे में हमने पूरी जानकारी ली थी। तो अब क्या करते हैं कि आगे बढ़ने से पहले, कुछ भी करने से तो पहले मैं आपको जो मैंने बोला था उस वीडियो में, तो हम एजेंट जो है इंस्टॉल करेंगे। तो ये मेरी विंडो की मशीन मैंने रेडी कर ली है। तो मैं यहाँ पे सीएमडी में कमांड प्रॉम्प्ट में जाता हूँ और पहली चीज़ें हम जो बेसिक्स देखेंगे वो ये रहेंगे कि यहाँ पे ई I P है, ठीक है, 43.87। तो सबसे पहले तो हम इनका आपस में देखेंगे कि कम्युनिकेशन है कि नहीं है। I P config पहले इसका मैं चेक करता हूँ, ठीक है। ये देखिए, ये भी 81 है I P. तो हम पहले रीचेबिलिटी चेक करेंगे क्योंकि रीचेबिलिटी मस्ट है। 187 आई थिंक उसका, ओह सॉरी, मैंने क्या कर क्या लगा दिया, और 81 लगा दिया मैंने। I am really sorry, actually मैं एक नेटवर्क पे काम कर रहा था, वही माइंड में था। चलिए ठीक है, हमारी रीचेबिलिटी है। तो अब हमें क्या करना है, एजेंट। आप एजेंट डायरेक्ट भी डाउनलोड कर सकते हैं और एजेंट जो है आप सर्वर का आईपी एड्रेस एंटर करेंगे तो आप वहाँ से भी एजेंट डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। 43.187 देखिए, ठीक है, ये डायरेक्ट आ गया हमारे पास। तो जिसका भी आपको चाहिए वो आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो मेरा ये 64 ही है आई थिंक, तो अपन डाउनलोड कर लेते हैं 64 वर्जन, सेव कर लेते हैं, ठीक है। रनिंग जो भी है वो चलता रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है अपने को। तो हमारा जैसे ही यहाँ पे इंस्टॉल होता है तो फिर हम देखते हैं कि कैसे वो आ, आता है हमारे सर्वर में, पोर्टल में। चल जा भाई, ठीक है, ये हो गया जी डाउनलोडिंग। ओपन फोल्डर, अच्छा फिनिश्ड आ गया, क्योंकि वो लोकल ही है तो उसमें कोई बड़ी बात है ही नहीं। तो इंस्टॉल करते हैं। तो इंस्टॉल करने में शायद मतलब देख लेते हैं, मैं आप ही के सामने कर रहा हूँ फ्रेश, क्योंकि मेरा जो काम करने का मतलब आप लोगों को चीज़ें दिखाने का जो तरीका वो यही है कि भाई जो हो सामने हो। लोग क्या करते हैं, एडिटिंग कर लेते हैं या फिर कुछ, मैं कभी एडिटिंग नहीं करता हूँ, मेरी ऐसी वीडियो रहती है क्योंकि अपन टेक्निकल बंदे हैं यार, कुछ आएगा सामने तो सीखेंगे। तो ये सिंपल चीज़ें हैं जो मैं आपके सामने कर रहा हूँ, तो उससे क्या होता है कि पता चलता है कि भाई अगला इंसान कितनी फेयरिटी, कितने उससे काम कर रहा है।
हो जाए। एक्चुअली ये मैंने मशीन टू जी बी के साथ ही बनाई है, तो इसलिए थोड़ा सा इसमें स्लोनेस है। खैर कोई नहीं, अपने को सिर्फ क्लाइंट चाहिए, तो एक बार इंस्टॉल हो जाएगी। देखिए इसने सारी डिटेल अपने आप ले ली। डिपार्टमेंट कोड है, ये आप चेंज कर सकते हैं, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है। और आईपी देखो, सर्वर आईपी इसने खुद लिया और पोर्ट नंबर भी इसने खुद ले लिया है, क्योंकि एजेंट हमने डायरेक्ट इंस्टॉल किया है। तो हम इसको इंस्टॉल करते हैं, यस। ये है सारे जो एजेंट्स हैं ये आपको अपनी सारी मशीनों में इंस्टॉल करने पड़ेंगे। और जैसे आपके पास कोई अदर सर्विस है जिसके थ्रू आप जो है वहाँ पे उसकी सेट फाइल जो है एंटर करा दोगे तो उसके थ्रू भी आप डायरेक्ट इंस्टॉल कर सकते हो। मैंने तो मैनेज इंजन के साथ इंस्टॉल कर दिए थे, ठीक है, तो वो आप एक प्लस पॉइंट था। और अगर आप सिंगल सिंगल भी करोगे तो कोई बड़ी बात नहीं है, वो धीरे धीरे आप ये है कि फिर ये देखो यहाँ पे आप ये आपको आ गया, हम यहाँ पे अपडेट पॉलिसी नाउ कर सकते हैं, अबाउट एंड पॉइंट प्रोटेक्टर देख सकते हैं और एंड पॉइंट प्रोटेक्टर क्लाइंट हम ओपन कर सकते हैं। अब जैसे यहाँ पे क्या होता है जी कि पेन ड्राइव्स लगती हैं, ठीक है। तो पहले हम अब एजेंट की बात कर रहे हैं तो हम एजेंट का पहले क्लाइंट पे बताऊंगा सब कुछ, ठीक है। तो यहाँ पे आपको सारे डिवाइसेस दिखाएगा। तो जब वो डिवाइस दिखाएगा तो आपको यहाँ पे आप रिक्वेस्ट भी कर सकते हैं, ठीक है, कि डिवाइस कोड अपने आप दिखा देगा यहाँ पे, तो वो अप्लाई हो जाएगा। और जस्टिफिकेशन यहाँ पे डालोगे, एक रिक्वेस्ट सेंड कर दोगे कि मेरे को ये डिवाइस अनब्लॉक करानी, यूज़र सेंड कर देगा तो आपके पास रिक्वेस्ट आ जाएगी और आप वहाँ पे एक ओटीपी उनको देंगे और वो ऑथराइज हो जाएगा। ऑथराइज करेगा तो वो डिवाइस जो है अनलॉक हो जाएगी। फिर उसके बाद इंफॉर्मेशन देखिए, कंप्यूटर नेम है, computer ID, department, location, user name अभी आ गया, ठीक है, एम्प्लॉय आईडी, ये सारी चीज़ें वो अपने आप यहाँ से भी फिल हो सकती हैं और वहाँ से भी यूज़र्स बनाने के टाइम भी फिल हो सकती है। और यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटर ईमेल वगैरह जब हम वहाँ पे कॉन्फ़िगर करेंगे तो सारी डिटेल्स यहाँ पे शो करती हैं एक कंपनी के अंदर, ठीक है जी। बस यहाँ पे यही काम है और ये इस तरीके से चलता रहेगा। और अगर आप इसको अपडेट पॉलिसी करेंगे तो ये दो तीन बार ऐसे झटके लेगा और एक दो तीन बार में ये अपडेट हो जाएंगी पॉलिसीज, ठीक है जी। तो चलिए अब अपन पोर्टल पे चलते हैं अपने और पोर्टल पे लॉगिन करके देखते हैं कि क्या हुआ है यहाँ पे। तो ये मैंने लॉगिन किया अपने पोर्टल पे। देखिए डैशबोर्ड में भी शायद कुछ एंट्रीज आ जाएंगी। ये देखिए एक एंड पॉइंट आ गया हमारा ऑनलाइन, ठीक है। जो भी एंड पॉइंट आएंगे सारा दिखेगा अपने को। ये यहाँ पे सर्वर आईडी है, थोड़ा सा धीरे धीरे आ जाएंगी डिटेल, जब फाइल वगैरह ट्रांसफ़र होंगे तो हम देखेंगे वो सब। फिर उसके बाद यहाँ पे डिवाइस में जाते हैं और हम यहाँ पे कंप्यूटर्स में जाते हैं।
ये देखिए ये मेरा यहाँ पे आ गया। देखिए man IP, IP list, domain, inherit, ठीक है। आप अब जैसे मैंने रात अब मतलब कल जो आपको वीडियो में बताया था, तो आप यहाँ पे जाएंगे और इसके भी मैनेज राइट कर सकते हैं, ठीक है, एडिट कर सकते हैं, इसको आप एडिट कर सकते हो। डिटेल्स जैसे कंप्यूटर नेम है, डिपार्टमेंट है, डिफ़ॉल्ट डिपार्टमेंट आ रहा है, ठीक है, लोकेशंस कर सकते हैं, कंप्यूटर आईडी बना सकते हैं, ठीक है, और ये छोटी-छोटी चीज़ें आप कर सकते हैं। मैनेज राइट आप करेंगे तो मैनेज राइट के अंदर यहाँ पे इसकी स्पेसिफिक डिटेल्स आ जाएंगी। देखते हैं, ये देखिए जो मैं बात कर रहा था कि हम सिस्टम वाइज भी कर सकते हैं, जो हमारे यहाँ ग्लोबल राइट्स थे तो वो हम यहाँ से मैनेज कर सकते हैं। आप किसी पर्टिकुलर मशीन पे अलाउ करना चाहते हैं तो आप उस मशीन को जाके आप अलाउ करा सकते हैं, है ना। देखिए यहाँ पे आ रहा प्री रिजर्व ग्लोबल, तो आप चाहें तो डिनाई कर सकते हैं, आप चाहें तो इसको वो कर सकते हैं, उसमें आप कुछ भी जो है कर सकते हो और जो चेंजेस आपको करने रहेंगे तो वो हो सकता है। तो अब इसमें ये हमारा सिर्फ क्लाइंट इंस्टॉलेशन था, तो इसके बाद जो भी पॉलिसीज़ हम अप्लाई करेंगे और हम यूज़र्स में जाके देखते हैं तो शायद हमें यूज़र्स की डिटेल जो, यस ये देखिए अभी आ गया। तो जितने भी आपके यूज़र्स बने होंगे, जो भी आप एजेंट्स इंस्टॉल करेंगे तो आपको यहाँ पे यूज़र्स जो वहाँ पे जिस कंप्यूटर पे है तो वो यहाँ पे होंगे। और अगर आपने जैसे प्रॉपर तरीके से चीज़ें बनाई हुई हैं और आप आ, क्योंकि ऑर्गेनाइजेशन के अंदर आपको सारी चीज़ें मैनेज करनी होती हैं, तो आप यहाँ पे एम्प्लॉई आईडी और फ़ोन नंबर, मतलब इस तरीके से सारी डिटेल्स आप फिल कर सकते हैं। और जो एक स्टैंडर्ड रहता है उसी के तरीके से तरीके से एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर आप ये सारी चीज़ें मेंटेन कर सकते हैं। तो ये था हमारा क्लाइंट इंस्टॉलेशन और ये सारी चीज़ें थी जो आपको बतानी थी मुझे। तो यहाँ पे देखिए एडिशनल कीबोर्ड, जैसे मैंने बोला था कि हम एक ही डिवाइस ऐड करेंगे तो यहाँ पे स्टार्ट हो जाएंगे। तो मैं दिखाऊंगा और भी सारी चीज़ें आपको करके दिखाऊंगा। तो वहाँ पे फाइल वगैरह ट्रांसफ़र करके दिखाएंगे, एक छोटा सा नेटवर्क भी बना दूंगा उसमें, ताकि उसमें आपको सारे लॉग्स दिखाऊंगा कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। तो एक काम करेंगे, एक और मशीन बनाऊंगा मैं, तो वहाँ पे फिर तीन मशीनें मेरी चलेंगी मशीन पे, तो उसमें हम पूरा ये आगे की जो चीज़ें हैं जैसे डिवाइस कंट्रोल तो आपको अब समझ आ गया होगा अच्छे से। और उसके बाद फिर हम चलेंगे कंटेंट अवेयर प्रोटेक्शन पे।
तो यहाँ की जो पॉलिसीज़ हैं, ये सारी चीज़ें हैं, ये मैं सिखाऊंगा आपको नेक्स्ट वीडियो में, सारा एकदम डिटेल्स में पढ़ेंगे हम ये सब चीज़, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।